Network Marketing कंपनी में जुड़ने से पहले आपको दोस्तों एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है जो आज तक शायद ही कुछ वीडियो में आप सुने होंगे या आप नहीं सुने होंगे। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, किसी भी Network Marketing कंपनी से जुड़ने से पहले दोस्तों उसकी बैलेंस शीट ज़रूर चेक कीजिए, कंपनी कहीं उधार पर तो नहीं चल रही है। दोस्तों नमस्कार, Network Marketing कंपनी में जुड़ने से पहले यह बताए गए कुछ बातों को ध्यान में ज़रूर रखें, नहीं तो दोस्तों आने वाले समय में आप धोखा खा सकते हैं या आप दोस्तों एक गलत कंपनी के हाथ में फंस सकते हैं। तो दोस्तों यह बात को ज़रूर से ज़रूर अप्लाई कीजिए और किसी भी कोई भी दोस्त हो, कोई भी घर परिवार का हो या स्वयं जुड़ने से पहले उसको सावधान या स्वयं सावधान हो जाइए। तो दोस्तों यह सावधानी इस प्रकार है, जिस भी कंपनी में अगर आप ज्वाइन करते हैं तो उस कंपनी का लॉन्ग टर्म विजन क्या है उसको मालूम करनी चाहिए। इसके लिए किसी भी कंपनी का आप उस बिजनेस में जुड़ने के लिए पहले आप उस कंपनी के सेमिनार या बिजनेस प्लान को अटेंड जरूर कीजिए और दोस्तों वहां बैठकर आप नोटिस कीजिए कि उस कंपनी का विज़न और फ्यूचर प्लानिंग क्या है। अगर उस कंपनी के सेमिनार में सिर्फ हवा हवाई में बात हो रही है, बस ये लीडर ने इतना कमाया, ये लीडर ने इतना कमाया, मंथली का इतना इनकम, इतना कार आ गया, दोस्तों अगर ऐसा अगर हवा हवाई बात हो रहा है और रियल में दोस्तों वहाँ पास ऐसा अचीवमेंट हुआ है, उसके बाद भी आपको थोड़ा पेशेंस रखने की ज़रूरत है, क्योंकि दोस्तों आपको मोटिवेशन में कभी नहीं जाना। आपको दोस्तों उस कंपनी की बेसिक को समझनी है, कितनी सेल पे कितनी इनकम होनी है, कितनी लेवल अचीव करने के लिए कितनी टारगेट आपको बीट करनी पड़ेगी, ज्वाइनिंग पैकेज क्या है, प्रोडक्ट का जो प्राइस है मार्केट के अनुसार है या कुछ ज़्यादा है। दोस्तों ये काफ़ी महत्व रखती हैं आपके बिजनेस को बढ़ाने के लिए और टीम को आगे और लंबा समय तक सर्वाइव करने के लिए। तो दोस्तों यह ज़रूरी है कि बिजनेस का पूरा उसका बिजनेस मॉड्यूल, प्रोडक्ट प्लान सभी को दोस्तों सही होना चाहिए और एक लिमिट रूप में उसका जो प्राइस है वो होना चाहिए। अगला है, जिस कंपनी से आप जुड़ना चाहते हैं उस कंपनी से जुड़े हुए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों और हो सके तो पुराने लोगों से मिले। उन्हें दोस्तों जज कीजिए कि क्या उसका रवैया सहयोगात्मक है, क्या आपको आगे चल के सहयोग कर सकते हैं या सिर्फ वह अपने प्रोडक्ट को बेचने के मकसद से या अपने फ़ायदे के लिए सिर्फ आपको जोड़ना चाहते हैं। दोस्तों इसको अनुभव और इसको जज करना आपके ऊपर है। अगर आपके सीनियर या होने वाला अपलाइन का रवैया दोस्तों अगर सही नहीं है, सहयोगात्मक मदद करने के अनुसार व्यवहार नहीं है, तो आगे आपको सफल होने के लिए काफ़ी मेहनत करना पड़ेगा या आप शायद मेहनत या सफल हो भी नहीं पाओगे। दोस्तों मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि Network Marketing में कंपनी में एक टीम वर्क है और जब तक आपको एक टीम का सही सपोर्ट या सीनियर का सही सपोर्ट और आपके आने वाला नए टीम का सही सपोर्ट अपलाइन और डाउनलाइन में अच्छी टीम नहीं बनती, तब तक दोस्तों आप इसमें सफल नहीं हो सकते। यह हंड्रेड परसेंट सही है क्योंकि Network Marketing में टीम बनाना काफ़ी ज़रूरी है। दोस्तों यदि आप अकेला ही काम करते हैं तो दोस्तों आप एक सेल्समैन की तरह ज़िंदगी भर आप सामान बेचते ही रह जाएंगे, ज़िंदगी में कभी ना तो बड़ा पैसा कमा पाएंगे और ना ही आपका बड़ा सपना पूरा हो पाएगा।
इसलिए दोस्तों आपको टीम बनाना काफ़ी ज़रूरी है और टीम बनाने के लिए एक अच्छे अपलाइन, एक ज़रूरतमंद, एक सीनियर की ज़रूरत पड़ता है, जो आगे चल के आपके हर कदम में आपकी टीम और आपका सहयोग करते रहे। अगला बात है दोस्तों, यदि आप जिस कंपनी में ज्वाइन करना चाहते हैं उस कंपनी की ट्रेनिंग सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम कैसी है, दोस्तों इस पर भले ही दो दिन का समय ले लीजिए, लेकिन दोस्तों अच्छे से समझना ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों लर्निंग is earning. दोस्तों सीखोगे तभी ही आप पैसा कमा पाओगे, यह हंड्रेड परसेंट है। दोस्तों बिना एजुकेशन का आप एक बड़ा मुकाम हासिल नहीं कर सकते, एक बड़ा अचीवमेंट नहीं ले सकते। इसलिए आपको भी शिक्षित होना ज़रूरी है और आने वाला आपकी टीम को भी दोस्तों ट्रेनिंग की ज़रूरत है। इसलिए दोस्तों प्रोडक्ट की प्राइस, और बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों, प्रोडक्ट की प्राइस और ट्रेनिंग, दोस्तों इसमें कंपनी का मजबूती होना बेहद ही ज़रूरी है। तभी दोस्तों आप एक लॉन्ग टर्म बिजनेस कर पाएंगे और अपनी टीम को भी दोस्तों आप अपने साथ साथ अचीवमेंट दिला पाएंगे। इसलिए ज़रूरी है जिस कंपनी में आप ज्वाइन करना चाहते हैं उस कंपनी की खासकर ट्रेनिंग सिस्टम मजबूत होनी चाहिए। दोस्तों अगला है, जैसे कि आपको पता है अभी 2021 की दिसंबर 28 दिसंबर को एक नया गाइडलाइंस की जगह दोस्तों एक Network Marketing में लॉ आ गया है, जिसको हम कानून बोलते हैं। दोस्तों Network Marketing गाइडलाइंस, दोस्तों गाइडलाइंस एक अलग होता है कि ये बस एक नियम बना दिया है कि ऐसा ऐसा गाइडलाइंस है, इसको आपको पालन करना होगा। दोस्तों अगर पालन करो तो भी ठीक है, नहीं करते हो तो भी ठीक है, लेकिन दोस्तों अब उसको दोस्तों कानून लॉ में बदल दिया है। दोस्तों अब इसका अगर पालन नहीं करते हैं और किसी प्रकार का कुछ गलती होता है या कुछ बहस होता है तो दोस्तों सीधा कानून आने की वजह से सीधा आपके ऊपर एक्शन हो सकता है। तो दोस्तों ये काफ़ी एक तरह से देखो तो अच्छी बात है, Network Marketing में कानून होना मतलब दोस्तों एक सिस्टम से काम होना है। इसलिए दोस्तों जिस भी कंपनी से आप जुड़ना चाहते हैं उस कंपनी को अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स और ट्रेनिंग एवं दोस्तों कंपनी की जो लीगल डॉक्यूमेंट है दोस्तों उसको आपको अच्छे से चेक करना चाहिए और कंपनी की पूरा लीगलिटीज़ को चेक करने के बाद सही है, कब से काम कर रही हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट है, सही है या गलत हैं, सभी को चेक करें, उसके बाद दोस्तों कंपनी को ज्वाइन करें। और दोस्तों साथ ही साथ आपको यह भी ध्यान में रखनी है कि भारत सरकार Direct Selling कंपनीज़ की एक लिस्ट जारी की है। पता कर ले दोस्तों कि उस कंपनी में या आपकी कंपनी या आप जिस कंपनी में जुड़ना चाहते हैं उस कंपनी का लिस्ट जो गवर्नमेंट के लिस्ट में है या नहीं। दोस्तों एक बार इसको ध्यान से ज़रूर एक बार चेक करें, उसके बाद ही दोस्तों अपना डिसीजन आगे लें। नेक्स्ट है दोस्तों, कंपनी में जुड़ने से पहले यह चेक करना काफ़ी ज़रूरी या महत्वपूर्ण है कि आप पता कीजिए कि वह कंपनी प्रोडक्ट बेस है या सर्विस बेस है। ऐसा तो नहीं कि दोस्तों वह सोशल ट्रेड है या एक मनी सर्कुलेशन बिजनेस है। दोस्तों इस तरह का बिजनेस में दोस्तों आपको ज्वाइन बिल्कुल भी नहीं करना है कि कई कंपनी ऐसा आते हैं कि बस क्लिक करने से पैसा आते हैं या क्लिक करने से पैसा मिल जाता है। तो दोस्तों ऐसा कंपनी बस कुछ ही दिन का रहता है, सिर्फ पैसा कमाने का मकसद है। दोस्तों दो महीना, चार महीना, पाँच महीना, साल भर चलेगा, उसके बाद दोस्तों आपका समय और पैसा और टीम तीनों बर्बाद हो जाएगा। इसलिए दोस्तों आप ऐसा कंपनी का चुनाव करें जो सिर्फ दोस्तों सही क्वालिटी का और सही दाम में दोस्तों आपको प्रोडक्ट दे, लोगों को दोस्तों खरीदने लायक रहे और उसका फ़ायदा, उसका रिजल्ट बहुत जल्दी मिले।
दोस्तों मार्केट के अनुसार उसका प्राइस हो। दोस्तों ऐसा कंपनी आपको लगता है और लगता है कि दोस्तों इसमें काफ़ी लोग अचीवमेंट ले रहे हैं, काफ़ी दिन से कंपनी चल भी रही है, तो दोस्तों ऐसा भरोसेमंद कंपनी के साथ आप ज्वाइन करें। ऐसा नहीं कि आप कोई फर्जी कंपनी या ज़्यादा पैसा देने वाले कंपनी या कोई ट्रेंडिंग या कुछ भी दोस्तों जैसे पैसा डबल करने वाला या कोई ऐप्स है वाला या क्लिक करने वाला, ऐसा कंपनी के चक्कर में बिल्कुल भी ना पड़े। दोस्तों अगर ऐसा करते हैं तो अभी नहीं तो दोस्तों कुछ समय बाद में आपका फ्यूचर वहाँ से ख़राब होने ही वाला है। यह सभी को चेक करने के बाद आपको यह भी चेक करनी है कि कहीं कोई कंपनी सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग ही तो नहीं कर रही है। ऐसा है तो सावधान हो जाए, कंपनी आज नहीं तो कल दोस्तों आपके साथ फ्रॉड करके भागने ही वाली हैं। इसलिए दोस्तों ऊपर बताए गए एक सही कंपनी, सही प्रोडक्ट बेस, सही प्रोडक्ट की प्राइस और सही रिजल्ट वाले कंपनी के साथ ज्वाइन करिए, ताकि दोस्तों आपकी टीम और आप हमेशा लंबे समय तक काम करते रहे और आपका अचीवमेंट दोस्तों कम समय में अच्छा से अच्छे हो जाए। अगला है दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, Network Marketing कंपनी में जुड़ने से पहले आपको दोस्तों एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है जो आज तक शायद ही कुछ वीडियो में आप सुने होंगे या आप नहीं सुने होंगे। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, किसी भी Network Marketing कंपनी से जुड़ने से पहले दोस्तों उसकी बैलेंस शीट ज़रूर चेक कीजिए। कंपनी कहीं उधार पर तो नहीं चल रही है या दोस्तों उसके पास कैश है या नहीं। दोस्तों कंपनी का टर्नओवर भी पता करना पड़ेगा। दोस्तों ऐसा होता है कि बाहरी बाहर दोस्तों हमको मोटिवेट कर देता है और कंपनी का बैलेंस शीट जब हम गूगल से चेक करते हैं तो वह उधार पे चलती रहती हैं। तो दोस्तों ऐसे में आपका करियर का दोस्तों खतरा हो सकता है। तो दोस्तों कहने का मतलब यह है कि किसी भी Network Marketing कंपनी में जुड़ने से पहले उसकी एक बार बैलेंस शीट जरूर चेक कीजिए। दोस्तों बैलेंस शीट चेक करने के लिए आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं किसी भी Network Marketing कंपनी का बैलेंस शीट कैसे चेक करें, आपको कई सारा आपको सुविधाएं मिल जाएगी। तो दोस्तों ये रहा कुछ सावधानियां जो मुझे लगा कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है नए व्यक्ति के लिए। तो दोस्तों जो भी आपके मित्र हैं, जो भी आपके साथी है या स्वयं दोस्तों कोई भी व्यक्ति अगर कोई भी कंपनी से जुड़ता है तो दोस्तों एक बार कृपया करके उसकी फ़ायदा के लिए इस वीडियो का लिंक एक बार ज़रूर शेयर करिए, ताकि दोस्तों हर व्यक्ति सचेत हो जाए, हर व्यक्ति सावधान हो जाए जुड़ने से पहले। तो I hope दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने साथियों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं कोई नए ऐसी Network Marketing के कोई नए टिप्स या ट्रिक्स या सक्सेस वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।